बगला मुखी हमने माता रानी की इच्छा से आपको बगला मुखी माता की कई तरह की अलोकिक साधनाय दी हैं. लेकिन आज जो मा बगला मुखी की साधना दे रहे यह मा की कृपा कहें. या आपके पुन्य का उदे होना जो आप यह साधना देख रहे या तो सन्वे करे या इ रूटपती से अरबपती भी बना देता है मा बगला मुखी का ये तांतर को पाए। शतकर्मों में विशेशकर स्तंभन के लिए रामबान है। इसमें चूक होने या परपीडा के लिए इसका उप्योग करने पर साधक की हानी भी हो सकती है। साधना में श्रद्धा, विश्वास, आत्मसयम का पालन करना आवश्यक है। साधना रात्री के समय देवी के मंदिर, परवत, पवित्र नदी के तरपर या किसी सिधस्थल पर एकांत में की जाती है। साधना के लिए चोकी पर पीला वस्त्र बिछा कर माता को चित्र, बगला मुखी, यंत्र, कलश, एवं अखंग, दीपक स्थापित करे। माता बगला मुखी के भिरो मृत्युन जय है। अता साधना के आरंब में महमृत्युन जय की एक माला एवं बगला कवच का पाठ करना चाहिए। साधक पीले वस्त्र धारन करें हल्दी की माला से मनोकामना कष्ट निवारन के लिए जब करें। इस मंत्र का जब 1100 बार करना चाहिए। अमीर बनने की कामना से इस मंत्र का एक हजार बार जब करें। इस मंत्र के प्रयोग से साधक कभी दरिद्र नहीं होता। क्योंकि आपका एक शेर किसी की पूरी जिंदगी को बदल सकता है दिल और इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों तक पहुचाने में हमारी मदद करें। हर रोज कुछ नया सीखे हमसे जुरे। फेस्बुक पेज लाइक करें। इंस्टाग्रम चैनल से जुरे कुछ पूछना है तो वाट्सेप पर मेसेज करें या सुबह 10 से दुपहर 12 बजे तक फोन कर जानकारी ले सकते हो। यूट्यूब चैनल पर अभी वीडियो देखे यदि आप हमारी कोई पोस्ट छोड़ना नहीं चाहते हैं तो हमारा फेस्बुक पेज को अवश्य लाइक कर ले। यदि आप हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल अवश्य सब्सक्राइब कर ले और बेल के बटन भी दबा दे। यदि आपके मन में हमारे लिए कोई सुझाव या जानकारी है या फिर आप इस चैनल पर अपना प्रचार करना चाहते हैं। तो हमारे संपर्क बाक्स में डाल दे हम जल्द से जल्द उस पर प्रतिक्रिया करेंगे। ब्लॉग को पढ़ने वीडियो को दोस्तों में शेर करने के लिए आपको हृदय से धन्यवाग। जै महाकाली हर हर महादेव।